हेलो दोस्तों दोस्तों आज मैं आपको Developer Option की कुछ ऐसी सेटिंग के बारे में बताने वाला हूं जिसको ऑफ कर देने के बाद आपका फ़ोन जल्दी हैंग नहीं होगा और ना ही जल्दी ख़राब होने के चांस बनते हैं। अगर आपके फ़ोन में वह चार ऑप्शन हमेशा ऑन रहते हैं तो आपका फ़ोन बहुत जल्दी हैंग होने लगेगा और आपका फ़ोन ख़राब होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बन जाते हैं। अब वह चार ऑप्शन क्या है यह जानने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा ज़रूर देखिएगा। तो यदि इससे पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पर क्लिक करके इसे ऑल पर कर दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे और वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। आपको सबसे पहले अपने मोबाइल की सेटिंग पर आ जाना है। इस पर आ जाने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा एडिशनल सेटिंग का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ पर नीचे की तरफ सबसे लास्ट में एक ऑप्शन मिलता है Developer Option, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद अब मैं आपको वह चार सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ जिसको आपको हमेशा अपने फ़ोन में ऑफ रखना है। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं सबसे पहले नंबर की सेटिंग की। आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन, तीसरे नंबर पर एक ऑप्शन मिल रहा होगा डू नॉट लॉक स्क्रीन. तो आपको इसे हमेशा, अगर आपके फ़ोन में यह ऑन है तो आपको इसे हमेशा ऑफ रखनी है। अब मैं इसका मतलब बता देता हूँ इसे ऑफ रखने का मतलब क्या है। अगर आप मान लीजिए अपना फ़ोन चार्जिंग पर करते हैं और आपके फ़ोन में यह Developer Option पर यह ऑप्शन ऑन है तो आपका फ़ोन जितने भी टाइम चार्ज होता रहेगा तो उतने टाइम आपके फ़ोन पर लाइट हमेशा जलती रहेगी, जिससे कि आपके फ़ोन की बैटरी के ख़राब होने के भी चांसेस बढ़ जाते हैं और फ़ोन भी ख़राब होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसलिए आपको यह ऑप्शन हमेशा ऑफ करके रखना है। तो अब हम बात करेंगे सेकंड नंबर के ऑप्शन की। तो आपको यहाँ पर नीचे की तरफ आ जाना है और आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट। तो आपके फ़ोन में अगर यह ऑन है तो इसे आपको हमेशा ऑफ करके रखना है, जिससे कि आपके फ़ोन में ऑटोमेटिक अपडेट्स ना हो। मान लीजिए अपडेट्स अपने मन से होना अच्छी बात है, बट कोई कोई अपडेट ऐसे भी होते हैं जिन्हें आपको अपडेट नहीं करना होता है, वो भी अपडेट हो जाते हैं, जिससे कि आपका फ़ोन हैंग करने लगता है या जल्दी ख़राब हो सकता है। इसलिए आपको ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट वाला ऑप्शन भी हमेशा ऑफ रखना है। अब हम लोग बात करेंगे थर्ड नंबर की सेटिंग की। तो आपको सबसे नीचे आ जाना है। सबसे नीचे आ जाने पर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा force allow apps to write on external storage.
इसका मतलब क्या होता है मैं आपको ये भी बता देता हूँ। मान लीजिए कि आपके फ़ोन का स्टोरेज फुल हो गया है और यदि आपके फ़ोन में स्टोरेज है भी, बट अगर आपके फ़ोन में यह ऑप्शन ऑन है, आप कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे तो वह आपके स्टोरेज में ना डाउनलोड होके बल्कि आपके मेमोरी कार्ड में डाउनलोड होती है। हालांकि यह ऑप्शन तो अच्छा है, बट जिसके पास मेमोरी कार्ड जिसके फ़ोन में डालने का ऑप्शन है ओनली उन्हीं के लिए ऑप्शन बेहतर है, और बट जिसके फ़ोन में मेमोरी कार्ड डालने का ऑप्शन नहीं है तो उस लोगों को यह हमेशा ऑफ करके रखना है, क्योंकि अगर आपके स्टोरेज में एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं होती है, अदर कहीं चली जाती है, तो इससे आपका फ़ोन बहुत जल्दी ख़राब हो सकता है। इसलिए आपको यह हमेशा ऑफ करके रखना है। अब हम लोग बात करने वाले हैं फोर्थ नंबर के ऑप्शन की। तो आपको ऊपर की तरफ आ जाना होगा, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डेमो मोड का। अब डेमो मोड का ऑप्शन अगर आपके फ़ोन में ऑन है तो आपको इसे हमेशा ऑफ कर देना है। अब जैसे कि मैं इससे बता दूं, जैसे मान लीजिए आपने इसे ऑन कर दिया, आप यहाँ पर ऊपर देखेंगे कि मेरे फ़ोन में यहाँ प्रेजेंट टाइम 65% बैटरी शो कर रहा है। अब मान लीजिए मैं इसे ऑन कर देता हूँ तो आप यहाँ पर देखेंगे ऊपर 100% ऑप्शन आ गया। अब इससे आपको होगा क्या, अब मान लीजिए आपके फ़ोन की बैटरी 0% होने वाली है, बट आपके फ़ोन में यह ऑप्शन ऑन है तो आपके फ़ोन में फिर भी 100% ही दिखाएगा, चाहे आपके फ़ोन की बैटरी 0% होने वाली ही क्यों ना हो। तो इससे आपको दिक्कत हो सकती है, इसलिए आपको हमेशा इसे ऑफ करके रख देना है। तो दोस्तों यह चार सेटिंग ऐसी थी जिससे कि आपको बहुत ही सावधानी से काम करना होगा और इसे आपको हमेशा ऑफ करके रखना है। तो दोस्तों अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।